Assalamu alaikum everyone, welcome back to my channel, मेरे आज की पहली रेस्पी है, क्रीमी पास्टा सैलेड, इसके लिए, दही ले ले, एक कप, मायनीज, हाफ कप, इसीवी काली मेच, 140 स्पून, इसीवी चीनी, 1 टेबल स्पून, सब चीजों को अच्छी तरह मिक्स कर ले, शेमला मेच ले ले, बारी कटी हुई, 3 टेबल स्पून, बीबी कॉन ले ले, बारी कटी हुई, 2 टेबल स्पून, ब्लैक ओलिफ, 1 टेबल स्पून, ग्रीन ओलिफ, 1 टेबल स्पून, अब इन सब चीजों को अच्छी तरह mix कर लें किसी भी शेप का पास्ता ले ले 200 ग्रैम्स इसको boil कर ले और इसको इसमें शामिल कर दे अच्छी तरह mix कर ले अगर आप चाहें तो आप इसमें boil chicken भी शामिल कर सकते हैं क्रीमी पास्ता सैलेड त्यार है आखिर में ब्लैक और ग्रीन ओलिव से गानिश कर ले में दूसरी रेस्पी है क्रीमी फ्रूट्स हैं नट्स सैलेड इसके लिए बारिक चॉप किया हुआ सेब ले ले एक कप Tetra Pack क्रीम 300 ml पिसी उचीनी 1 टेबल स्पून बादाम को boil करके उसका छिलका उतार ले 2 टेबल स्पून पिस्ता 3 टेबल स्पून काजू 2 टेबल स्पून अख्रोट 2 टेबल स्पून किश्मिश 2 टेबल स्पून मायनीज 1 कप बारिक कटे पाइनेपल 1 कप काली मिच का पाउडर एक चुटकी क्रीम में मायनीज, चीनी और काली मिच शामिल करके अच्छी तरह मिक्स कर लें क्रीम मिच शामिल झाल झाल सब चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो गई है अब इसमें फूर्ट्स और सारे नट्स शामिल करके अच्छी तरह मिक्स कर लें झाल झाल क्रीमी फूर्ट्स और नट्स शैलेट त्यार है इसको पाइनेपल के स्लाइसिस से गारिश कर लें अब मैं आपको हुमस बनाने का तरीका बताऊंगी ये बनाने के लिए सुफेद तेल ले लें हाफ कप अब इनको आइसता आज पर इतनी देर तक दोस्ट करें कि इन में से खुश्बू आने लगे और इनका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए ये तिल अच्छी तरह भून लिए हैं अब इन तिलों को एक ब्लेंडर में डालें अब इसमें 3 टेवर स्पून औलिव आईल के शामिल करें और इसको अच्छी तरह ब्लेंड कर लें ताहिनी पेस्ट त्यार है आप इसकी जगा डेडी मेट ताहिनी पेस्ट भी इस्तमाल कर सकते हैं अब इसमें उबले हुए सुफैज चैने शामिल करें धाई कप निमुकरास 2 टेबल स्पून ओलिव आईल 3 टेबल स्पून बारीक कटा लैसन 1 टी स्पून नमक हस्पे जरूरत अब इसमें हस्पे जरूरत पानी शामिल करें इसको अच्छी तरह ब्लेंड कर लें जब तक इसका क्रीमी पेस्ट बन जाए मैंने इसको ब्लेंडर के जग में से इसमें चॉपर में शिफ्ट कर लिया था इसमें अच्छा सा इसका पेस्ट बना लिया है पेस्ट यार है अब इसको ओलिव ओल पैपरिका पाउडर और ओलिव से गार्णिश करें अब इसको आप होम मेड पीटा ब्रेट के साथ सर्फ करें इसकी रेस्पी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है अब वहाँ से देख सकते हैं उमीद करती हूँ मेरी आज की रेस्पी आपको बहुत पसंद आई होगी मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू अलाहाफिज